दोस्तों, अगर आप लोगों को फोटो और वीडियो बेच के पैसा कमाने में इंटरेस्ट है तो Teaching Doc चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के हिट करके सारे नोटिफिकेशन ऑन कीजिए मेरे stock photography guide सबसे पहले देखने के लिए।
And here I come. नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे हो? मैं हूं डॉक्टर अरिंदम और आप देख रहे हैं the Teaching Doc. और इस वीडियो में मैं आपको बोलूँगा wirestock website के बारे में। ना आप लोगों को तो पता ही होगा कि मैं Shutterstock और video stock photography related videos इस चैनल पे बनाते रहता हूं और आपको बहुत सारे Agencies का step by step guide already मैं बना के दिया हूं। लेकिन wirestock एक ऐसी एजेंसी है जहां पे आपको वो सारा काम आपका आसानी से हो जाएगा, ठीक है ना। मतलब आप अगर Shutterstock पहली बार अपलोड कर रहे हो या कोई भी वेबसाइट पर आप अगर अपलोड कर रहे हो तो वहाँ पे फ़ोटो अपलोड करने के बाद आपको टाइटल, कीवर्ड, डिस्क्रिप्शन सब डालना पड़ता है। धीरे धीरे मैं आपको ये भी सिखाया हूँ कि XPIKS एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जहाँ पे आप अगर एक फ़ोटो का कीवर्ड, टाइटल, डिस्क्रिप्शन डाल देते हो तो आपको बहुत आसानी होती है, क्योंकि अल्टीमेटली वो इंफॉर्मेशन आपके फ़ोटो में ही स्टोर हो जाता है और जब आप अपलोड करते हो Shutterstock, अडोबी stock या कोई भी वेबसाइट पे तो आपका टाइटल, कीवर्ड, डिस्क्रिप्शन सब अपने आप डिटेक्ट कर लेता है। बस आपको करना होता है कैटेगरी, और उस पर ऑलरेडी मैं एक डिटेल सीरीज बना चुका हूं कि कौन सा फोटो कैसे कैटेगरी पे जाता है। लेकिन wirestock आपका ये सारा काम एकदम आसान कर देता है, स्पेशली उन दोस्तों के लिए जिनका कीवर्ड, टाइटलिंग और डिस्क्रिप्शन में प्रॉब्लम है, ठीक है। मतलब इन लोग का इंग्लिश उतना अच्छा नहीं है, कीवर्ड, टाइटल, डिस्क्रिप्शन की वजह से सेल नहीं हो रहा है, उन लोगों के लिए एकदम सपना पूरा होने के जैसा wirestock की एजेंसी है। तो पहले मैं आपको बोल देता हूँ, wirestock का जो साइन अप लिंक है वो मेरे वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आपको अगर साइन अप करना ही है तो आप अगर मेरे वीडियो में दिया हुआ लिंक से साइन अप करोगे तो मेरे चैनल को बहुत हेल्प होगी। तो आप नहीं भी कर सकते हो तो कोई बात नहीं है। तो पहले आपको दिखा देते हैं कि कैसे सबमिट करना होता है। तो देखिए यहाँ पे आपको मारना होता है अपलोड फोटो। यहाँ पे जैसे ही आप साइन अप करेंगे वेबसाइट पे तो आपका पहले नाम, अपना ईमेल एड्रेस, ये सब दे के अपना अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो उसके बाद आपको अपलोड फोटो पे क्लिक करना पड़ेगा। तो अपलोड फोटो आप कोई भी गूगल ड्राइव या ड्रॉप बॉक्स ये से भी कर सकते हैं, या अपना कंप्यूटर के हार्ड डिस्क में सर्च करके भी अपलोड कर सकते हैं। या फिर ये एफ टी पी एड्रेस है, एफ टी पी जो सॉफ्टवेयर है, फाइलजिला हो या XPIKS हो, वैसे भी आप wirestock पे फोटो अपलोड कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखाने के लिए ऐसे अपलोड करके अपना कंप्यूटर में से कोई भी एक फ़ोटो मान लीजिए चूज़ कर लेता हूँ, ठीक है ना। ये वाला फ़ोटो, कोई भी फ़ोटो मान लीजिए मैं ये चूज़ किया। उसके बाद आप अगर इसको करेंगे क्लिक तो इसके बाद ये देखिए झट से आपका अपलोड होना शुरू हो जाएगा। तो ये फ़ोटो ऑलरेडी देखिए झट से अपलोड होना शुरू हो जाएगा। तो हंड्रेड परसेंट तक हो चुका है, ठीक है ना। तो इसके बाद नॉर्मली आपको क्या करना पड़ता है, ये फ़ोटो को सिलेक्ट करके आपको टाइटल, डिस्क्रिप्शन, कीवर्ड ऐसे देना पड़ता है, ठीक है ना। लेकिन wirestock में आप फ्री में इसको ऐसे ही यहाँ पे देखिए easy submission है। अगर easy submission आप नहीं चूज़ करोगे तो आपको कमर्शियल या एडिटोरियल ऐसे चूज़ करके फोटो इलस्ट्रेशन ऐसे में आप अपना मैनुअली ऑप्शन भी दे सकते हो, टाइटल कीवर्ड डिस्क्रिप्शन। लेकिन हम लोग क्यों करें जबकि Wirestock हम लोगों के पास लेके आया है easy submission. मतलब आप ऐसे ही सबमिट, ये easy submission पे क्लिक मारिए, कमर्शियल पे क्लिक मारिए और जितना भी एजेंसी है, जो टॉप एजेंसी है जिसमें मैं सबसे ज़्यादा कमाता हूँ वही बेस्ट एजेंसी Wirestock पे दिया हुआ है। यहाँ पे सिलेक्ट करके बस इसको कर दीजिए सबमिट। मेरा ये सबमिट बटन क्यों नहीं आ रहा है? क्योंकि मैंने ऑलरेडी अपना वीकली जो लिमिट है, ये यहाँ पे आप बहुत सारा फोटो एक साथ नहीं कर सकते, आपका एक फ़ोटो का लिमिट है, ठीक है ना। और आपका अगर एक्सेप्टेंस मतलब अप्रूवल रेट ज़्यादा है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा फ़ोटो अपलोड कर पाएंगे। लेकिन फ़िलहाल मेरे पास वीकली लिमिट है थर्टी, तीस का, क्योंकि मेरा बहुत सारा फ़ोटो रिजेक्ट हो चुका है। तो उसके बारे में मैं बाद में बात करता हूँ। तो यहाँ पे आप सबमिट अगर कर देंगे तो आपका प्रोसेसिंग थोड़ा टाइम लगेगा, तो अप टू फाइव बिजनेस डेज मतलब पाँच दिन तक उन लोग, मतलब डेवलपर लोग जो ये वेबसाइट को चला रहे हैं, वो आपके फ़ोटो में टाइटल, कीवर्ड, डिस्क्रिप्शन सब देंगे और उसके बाद ये फ़ोटो आपका अपने आप सबमिट हो जाएगा। और कोई भी एजेंसी अगर रिजेक्ट किया तो आपका फ़ोटो रिजेक्ट हो जाएगा। यहीं पे मेरा प्रॉब्लम आता है Wirestock में। क्यों मैं Wirestock इतना अच्छा होते हुए भी आज तक आप लोगों के लिए कोई भी वीडियो नहीं बनाया हूँ। मैं एब्सोल्युटली बोलता हूँ, जिन लोगों का इंग्लिश में प्रॉब्लम है उन लोग ऐसे कर सकते हो, जिन लोग सीरियस नहीं हो stock photography लेके उन लोग ऐसे कर सकते हो। लेकिन जो सीरियस भाई लोग हो, जो ऑलरेडी कमाना शुरू कर दिए हो, क्या उन लोग अपना Shutterstock, अडोबी stock में अपलोडिंग छोड़ के Wirestock में अपलोड करना शुरू करेंगे? मैं तो कहूँगा बिल्कुल नहीं। चलिए क्यों ये देख लेते हैं। क्योंकि मैं पिछले हफ्ते एक इंग्लिश वीडियो बनाया था, तब तक मैं 100 फोटो सबमिट किया था, तो उसमें चार ही एक्सेप्ट हुए थे और 97 रिजेक्ट हो गए थे। तो उसके बाद उसमें से कुछ फ़ोटोज़ मैं फिर से अपलोड किया, मतलब रीसबमिट किया, तो वो फ़ोटोज़ एक्सेप्ट हुआ है। तो मैं क्या किया, Wirestock का review प्रोसेस कैसा है देखने के लिए मैं कुछ बहुत अच्छा सुपर एडिट किया हुआ फिनिश्ड फ़ोटो अपलोड किया था और कुछ बिना एडिट किया हुआ एकदम स्ट्रेट फ्रॉम मोबाइल जो खींचा था, बिना कुछ रेशियो, मतलब कुछ भी एडिटिंग नहीं करके, कॉन्ट्रास्ट कलर कुछ भी एडिट नहीं करके वो लोग अपलोड कर दिया था मैं। तो हैरानी की बात ये रहा कि मेरा जो फोटो सबमिटेड हुआ था टू द agencies, ठीक है ना, तो उसमें से आप देख सकते हो बहुत सारे अनएडिटेड फोटोज। आई मीन ये देखिए, ये फोटो इतना घटिया है, मतलब मेरे ही स्टैंडर्ड के हिसाब से, कि ये फोटो अगर मैं रिव्यूअर होता तो एक्सेप्ट नहीं करता, ठीक है ना। तो मेरा बहुत सारा अनएडिटेड जो फोटो है वो एक्सेप्ट हो चुका है एंड कुछ मेरा बहुत साफ सुथरा एडिटेड फोटो है वो एक्सेप्ट हुआ था। लेकिन ये था ओनली टेन परसेंट जो मैं टोटल अपलोड किया था। मेरा ninety percent of the photo reject हो गया। आप देख लेते हैं क्या रिजेक्ट हुआ है।
रिजेक्ट होना हुआ है ये ठीक है, मैं मान लेता हूँ कि मेरा फोटोज़ ख़राब था। अगर आपका फोटोज़ ख़राब है तो रिजेक्ट होगा, कोई बात नहीं, लेकिन मेरे कारण, मतलब मेरे केस में मुझको ऑलरेडी पता है कि मैं ये सारा फोटोज़ एकदम फिनिश्ड, पूरा exposure, noise reduction, contrast, sharpness सब कुछ एकदम टिप टॉप करके रेडी टू अपलोड कंडीशन में दिया था, फिर भी ये सारे फोटोज़ रिजेक्ट हो गए। देखिए रिजेक्शन रीज़न बोल रहा है कंपोजिशन डिस्ट्रैक्टिंग एलिमेंट्स, कुछ तो मतलब इन लोग अपने आप ऐसे ही, देखिए ये फोटो का एक्सपोजर एकदम परफेक्ट था तो दिया है एक्सपोजर, बाकी यहाँ पे देख रीज़न दिया है कॉम्पोजिशन, जबकि मेरे यहाँ पे एक ब्लैंक स्पेस है, परफेक्ट कॉम्पोजिशन है। यहाँ पे बोल रहा है हॉराइजन लाइन इज क्रुकेड, मतलब आप अगर सनसेट ऐसे फोटो लो तो आपका हॉराइजन लाइन हमेशा वर्टिकल, आई मीन हॉरिजॉन्टल होना चाहिए, यहाँ पे हॉराइजन लाइन ही नहीं है तो यहाँ पे बोल रहा है हॉराइजन लाइन इज क्रुकेड। और भी बहुत सारे फोटो में जहाँ पे कोई भी नॉइज़ नहीं है, मैं आपको, आपको समझ में नहीं आ रहा होगा क्योंकि यहाँ पे आप YouTube में देख रहे हो फोटो का साइज़ भी छोटा है, लेकिन मुझे पता है कि मैं 100% नॉइज़ रिडक्शन किया था, फिर भी यहाँ पे रिजेक्शन हुआ है ड्यू टू नॉइज़, ठीक है ना, फाइन। तो मेरा 97 फ़ोटोज़ जो एकदम बहुत अच्छे थे वो रिजेक्ट हुआ है, इससे मुझे कुछ कंप्लेन नहीं है, ठीक है ना, कोई भी कंप्लेन नहीं। देखिए फ़ोटोज़ एकदम दिन में लिया हुआ है, कोई भी नॉइज़ नहीं है, फिर भी नॉइज़ की वजह से रिजेक्ट हुआ है। मान लिया, मान लिया कि मेरा फ़ोटोज़ ख़राब था, रिजेक्ट हुआ है, तो वहाँ पे एक और बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है wirestock में कि कौन सा वेबसाइट आपका फ़ोटो रिजेक्ट किया है ये उन लोग नहीं बताता है। देखिए आप लोग जो ब्लैक बॉक्स एजेंसी के बारे में आप लोग सुना होगा, सुने होंगे, है ना, ब्लैक बॉक्स वीडियो के लिए है, मतलब आप वीडियो अपलोड करोगे वहाँ पे टाइटल कीवर्ड डिस्क्रिप्शन डालोगे एंड ब्लैक बॉक्स सारे एजेंसी में अपने आप अपलोड कर देगा। डिटेल guide आप अगर रिक्वेस्ट करोगे तो मैं लाऊंगा, लेकिन wirestock में Photography करता हूँ, Videography नहीं करता हूँ, तो Photography लेके ये wirestock है। तो wirestock में क्या हुआ है कि देखिए जो फोटोज़ है, Shutterstock आज के दिन में सबसे ज़्यादा स्ट्रिक्ट एजेंसी है, क्योंकि बहुत लोग अपना रद्दी फोटो डाल रहे हैं, इसीलिए उन लोग अपना डेटाबेस को, अ, कंट्रोल में लाने के लिए अब बहुत स्ट्रिक्ट हो गए हैं। तो ये सारे फोटो Shutterstock में रिजेक्ट हो भी सकते हैं, चांसेस कम है लेकिन हो सकते हैं। लेकिन मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि ये सारे photos Dreamstime, Deposit Photos, Alamy, जो मतलब उतना स्ट्रिक्ट नहीं है वो सारी agency one two three R F, वहाँ पे तो 100% एक्सेप्ट होने ही थे। तो यहाँ पे wirestock अगर ऐसे बोलता कि आपका ये वाला फोटो Shutterstock में रिजेक्ट हुआ है, बाकी सारे में एक्सेप्ट हो गया है, तो ये सिचुएशन में आपको बोलता कि 100% wirestock शुरू कीजिए, बस अपना फोटोज जो इस एजेंसी, मान लीजिए Shutterstock और Dreamstime में रिजेक्ट हुआ है, वहां पे आप लोग अलग से अपलोड कीजिए पर्सनल अकाउंट से, ठीक है ना।
लेकिन यहाँ पे ये वाला पॉसिबल नहीं है। ओके, तो ये नहीं बोल रहा है कि कौन से एजेंसी में रिजेक्ट हुआ है, तो मेरे लिए बहुत प्रॉब्लम है ये ट्रैक करना। तो मतलब हो सकता है कि कोई भी एक एजेंसी ने रिजेक्ट कर दिया हो तो सारा रिजेक्ट हो गया, मतलब Wirestock कोई भी एजेंसी में सबमिट करेगा ही नहीं। तो मैं ये नहीं मान सकता हूँ, मेरा टाइम वेस्ट हो रहा है यहाँ पे। और एक बड़ी बात है कि Wirestock कोई भी एडिटोरियल फ़ोटो अगर आपका है तो उसको सबमिट नहीं करेगा। इसी submission में एडिटोरियल फ़ोटो में आपका, आपको टाइटल, कीवर्ड, डिस्क्रिप्शन, कंट्री सब कुछ देना पड़ेगा अलग से, ठीक है ना। तो कमर्शियल फ़ोटो आप देंगे तो आपके फ़ोटो में अगर मॉडल रिलीज़ है तो मॉडल रिलीज़ वाला फ़ोटो आप दे सकते हो। यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा कि इमेज डिस्प्लेज प्रॉपर्टी माइनर, तो वहाँ पे जाके आप अपना पहले से ही अपलोड किया हुआ जो मॉडल रिलीजेज है वो यहाँ पे अटैच करके सबमिट कर सकते हैं। लेकिन ये जो मेरा प्रॉब्लम है, मतलब कौन से एजेंसी रिजेक्ट किया है और मेरा अच्छा फ़ोटोज़ भी रिजेक्ट हो चुका है जो नॉर्मली मैं बाद में अलग से Shutterstock में अपलोड किया हूँ और वो सारे एक्सेप्ट ऑलरेडी हो गए हैं मेरे पोर्टफोलियो में। तो यहाँ पे मैं बोलना चाहूँगा कि एक दफ़ा नहीं, मेरे साथ बार-बार हुआ है Wirestock में कि अच्छा फ़ोटो रिजेक्ट हो चुका है। फिर भी ये सब को नज़रअंदाज करते हुए अगर आप चाहते हो कि आपका समय बचे और अगर आपके पास टाइम नहीं है और या अगर आपका इंग्लिश बहुत पुअर है तो आप ज़रूर Wirestock में सबमिट कर सकते हैं। अगर मेरे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हो आप लोग तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ लिंक से आप साइन अप करेंगे तो आगे जाके अगर आपको सेल मिलेगी तो उसका थोड़ा परसेंटेज मुझे भी मिलेगा और मेरी भी थोड़ी रेफरल earning हो जाएगी। लेकिन मेरे लिए तो Wirestock एजेंसी नहीं है, मैं मैनुअली ही अपलोड कर रहा हूँ Shutterstock और भी बहुत सारी एजेंसी पे वाया Xpiks, ठीक है ना। तो आज का कोड ऑफ द डे, अगर आप लोग अब तक ये वीडियो देख रहे हो तो देख लेते हैं मेरे फ़ोटो में कोई भी एक फ़ोटो का फ़ोटो को मैं दूंगा कोड ऑफ द डे। तो ये है फ्राइड मछली, ठीक है ना। तो आज का कोड ऑफ द डे है फ्राइड फिश। तो आप ये वीडियो अगर अब तक देख रहे हो तो ये कोड टाइप कर दीजिए तो मुझे पता चलेगा कि आपने मेरा वीडियो देखा है। तो आप सबको Wirestock के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं इन एडवांस। देखिए मेरा earning भी ज़ीरो है, अगर जितना फोटोज़ मैं सबमिट किया हूँ यहाँ पे, तो अगर सेल होता है तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा, लेकिन मैं उतना सीरियसली Wirestock को नहीं ले रहा हूँ। आप अगर लेना चाहते हो तो ज़रूर ले सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड फोटोग्राफर कजिन के साथ शेयर कर दीजिए, क्योंकि मेरा यहाँ पे एम है सब मिलके एक साथ बहुत सारा पैसा कमाएंगे अपना फ़ोटो ऑनलाइन बेच के। तो मिलते हैं आपसे अगले वेडनेसडे को एक एक्साइटिंग नया hindi वीडियो लेके। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।